नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Shiksha Gyan एजुकेशनल ग्रुप में। दोस्तों आज आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूं, क्योंकि आज एक बड़ी भर्ती का नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है, जिसका आप सभी को इंतजार था कि 2019 में भर्ती कब आएगी। तो दोस्तों आपके लिए फाइनली भर्ती आ चुकी है और इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। और ये भर्ती आई है आपकी विद्युत विभाग में भर्ती आई है। चुनाव आयोग ने इसकी मंजूरी दे दी, यानी हरी झंडी दे दी है। और आपके इसमें आपको पद मिल रहे हैं 4100 प्लस और सैलरी आपको यहाँ पे दी जाएगी 27,000 प्लस आपको सैलरी दी जाएगी। इसका प्रेस नोट भी जारी कर दिया गया है। तो संपूर्ण जानकारी आपको प्रेस नोट के माध्यम से बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाइए उससे पहले एक बार रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको राजस्थान और केंद्र सरकार से जुड़ी जो भी भर्ती आती है उसकी जानकारी सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से लेके आते हैं और सबसे सटीक जानकारी आपको दी जाती है। साथ में बेल आइकन दबा लेना ताकि आपको हमारे आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन और update time to time के लिए आपको अपने नोटिफिकेशन बार में आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आज की अपडेट है वो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप ये देख सकते हो विद्युत सेवा आयोग Uttar Pradesh power corporation limited में ये भर्ती आई हुई है। लखनऊ में ये देख सकते हो विज्ञापन संख्या 2। और इसमें जो मेन मुख्य बात है वो ये है कि ये तकनीशियन जो लाइनमैन है उसकी भर्ती आई हुई है। और इसमें अनिवार्य जो है शैक्षणिक अर्हताएं रखने वाले भारतीय नागरिकों के माध्यम से ऑनलाइन माध्यम के द्वारा इसमें फार्म वो आमंत्रित किए गए। यानी कि जो आप चाहे भारत के कोई से भी राज्य से बिलोंग करते हो, इस भर्ती में आप फॉर्म अप्लाई है वो कर सकते हो। और इसमें जो Uttar Pradesh power corporation limited के अंतर्गत ये रिक्तियाँ आई है। अब जान लेते हैं ये पद का नाम। इसमें पद का नाम, इसका जो पद का कोड है वो 219 है। और इसमें जो पद का नाम आपको यहाँ पे दिया जा रहा है वो है तकनीशियन लाइनमैन के इसमें पद है। और अनारक्षित इसमें 252 पद है और नॉन क्रीमी लेयर के इसमें 1107 पद है। अनुसूचित जाति के इसमें 861 पद है और अनुसूचित जनजाति के इसमें आपको 82 पोस्ट दी जा रही है। कुल पद की बात करें तो 4102 पदों पे ये आपके लिए भर्ती आई हुई है। तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ी पोस्ट पे आई हुई है, 4102 पदों में ये भर्ती आई हुई है। और ये अब की बार चुनाव आयोग की लास्ट भर्ती है चुनाव आयोग के अंदर। और इन रिक्तियों की संख्या आवश्यकता अनुसार घटाने और बढ़ाने का अधिकार Uttar Pradesh power corporation limited के पास सुरक्षित है। यानी कि इसमें जो पद है वो घटा भी सकते हैं और बढ़ा भी सकते हैं। इसके लिए वो जो उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन है उसके पास सुरक्षित है। आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के पास आधार कार्ड, विधिमान्य फोटोयुक्त पहचान पत्र का होना अनिवार्य है। यानी कि आप सभी के पास आधार कार्ड है।
तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ये तो आजकल सभी के पास होता ही है। और तीसरा जो बिंदु मेन मुख्य बिंदु है कि विज्ञप्ति पद पर आवेदकों की संख्या अधिक होने की स्थिति में ऑनलाइन परीक्षा CBT एक से अधिक पालियों यानी कि जो शिफ्टों में है वो करवाई जाएगी। विभिन्न शिफ्ट के प्रश्न पत्रों के मूल्यांकन के पश्चात normalisation method as per ensure first CBT के प्रथम एवं द्वितीय भाग में श्रेष्ठता निर्धारण में प्रयुक्त होना है। यानी कि दोस्तों बड़ी बात यहाँ पे आ गई है, सबसे मुख्य बात कि आपका जो इसमें यदि एक से अधिक पारियों में यदि आपकी परीक्षा होती है, यानी कि जो अभ्यर्थी है वो ज़्यादा हो जाते हैं, तो आपकी एक से अधिक पारियों में यानी अधिक शिफ्टों में आपकी ये परीक्षा होगी, तो इसमें आपका नॉर्मलाइजेशन मेथड भी होगा, एज पर इंश्योर फर्स्ट के माध्यम से होगा। जैसा कि आप सभी को पता है LDC भर्ती जो निकाली थी उसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं लिखा था कि इसमें नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा। और इसमें इस भर्ती में आपको पहले बता दिया गया है कि यदि एक से अधिक पालियों में होता है तो इसमें नॉर्मलाइजेशन है वो होगा। और उक्त पदों पर आरक्षण उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासियों को ही अनुमन्य है। यानी कि मेन बात यह है कि जो इसमें आरक्षण दिया जाएगा, जो पदों की छूट है या जो भी है इसमें कुछ भी समझ लो कि आय की छूट है वो दी जाएगी, केवल उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों को दी जाएगी। बाकी इसमें अनारक्षित पद में आपको अप्लाई करना है, इसमें आपको उम्र में छूट नहीं दी जाएगी। यदि आप किसी अन्य राज्य से हो, जैसे कि समझ लो गुजरात, हरियाणा, राजस्थान, इन राज्यों से हो तो आपको इसमें जो आयु में छूट नहीं दी जाएगी। और इसका एक और मुख्य बिंदु है, केंद्र राज्य सरकार या किसी अन्य विभाग की सेवा से निष्कासित व्यक्ति उपरोक्त पदों हेतु अर्ह नहीं है। यानी कि जो किसी भी राज्य सरकार या किसी अन्य विभाग की सेवा करके आया है और वो रिटायर होकर इसमें लगना चाहता है उसके लिए मान्य नहीं है, वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकता है। आपका अब जो मेन मुख्य बात आती है कि आपका वेतन कितना होना चाहिए, तो ये वेतन यहाँ पे आपको लेवल 4 के अनुसार आपको वेतन दिया जाएगा 27,200 से लेके 86,100 तक। बहुत अच्छा इसमें वेतन मिल रहा है, क्योंकि तकनीशियन में इतना वेतन नहीं मिलता है, लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा आपको वेतन दिया जा रहा है। और आपको इसमें अन्य भत्ते भी आपको दिए जाएंगे, नियमानुसार दिए होंगे। और इसमें जो अनिवार्य शैक्षणिक अर्हता है, यानी आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, तो आप यदि 12वीं पास हो और विज्ञान संकाय में उत्तीर्ण हो और नियमित छात्र हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और इसके साथ ही आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए जो NCVT या SVT का होना चाहिए, वायरमैन, इलेक्ट्रीशियन, लाइनमैन, इलेक्ट्रीशियन। अपनी भाषा में बात इलेक्ट्रिकल का, अपनी भाषा में बात करें तो ITI का आपके पास प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। और इसमें दूसरी जो योग्यता कंप्यूटर का सामान्य ज्ञान, यानी कि आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर का। इसमें कोई आपके समझ लो कोई डॉक्यूमेंट या समझ लो आपके लिए कोई समझ लोगे इसमें तकनीशियन लाइन के पद के आवश्यक कार्य यथा पोल सीढ़ी पर चढ़कर लाइन एवं वितरण पत्र को अनुसरण का कार्य इत्यादि संबंधित टेस्ट जिसे उत्तीर्ण करना है। यानी आपका नॉर्मल कंप्यूटर का होगा, इसमें आपको किसी प्रकार की कोई है वो जो सर्टिफिकेट है वो नहीं मांगा गया है। आपके पास थोड़ा बहुत भी नॉलेज है कंप्यूटर संबंधित तो आप इसको है वो अप्लाई कर सकते हो। अब इसमें जो अनिवार्य बातें हैं वो आप देख लेते हैं। आयु आपकी दिनांक 1/1/2019 को न्यूनतम 18 वर्ष एवं अधिकतम 40 वर्ष, 18 से 40 वर्ष तक आप हो तो इस फॉर्म को है अप्लाई कर सकते हो। और आयु में जो अमूमन छूट है वो आप सभी को पता है कि इसमें उत्तर प्रदेश के जो नागरिक है उनको इसमें छूट दी जाएगी, 5 वर्ष की छूट दी जाएगी जो SC से विलोम करते हैं उनको। और भूतपूर्व जो सैनिक है उनको इसमें बताया गया है कि ये था उत्तर प्रदेश के शासन देश के परिभाषित एवं जिन्होंने सेना से कम से कम 5 वर्ष की सेवा की हो को उनके द्वारा सेना में की गई पूर्ण वर्षों की सेवा में अवधि में 3 वर्ष जोड़ते हुए अधिकतम आयु सीमा में 15 वर्ष की छूट अमान्य होगी। और इसमें आरक्षण, जो आरक्षण है वो मूल निवासी उत्तर प्रदेश उनको दिया जाएगा। और अनुसूचित जनजाति के उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध न होने पर अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी उपलब्ध न होने पर अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों का चयन नियमानुसार किया जाएगा। और भूतपूर्व सैनिक इसके बारे में ये दिया हुआ है, 5 वर्ष की उनको छूट है वो इसके अनुसार वो दी जाएगी। अब आवेदन शुल्क की बात आती है, यानी आवेदन शुल्क तो अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति क्षेत्र उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होना आवश्यक है, उसको 700 रुपये देना है। और अन्य लोग किसी राज्य से हो तो आपको 1000 रुपये इसमें आपको जो आवेदन शुल्क है वो देना होगा। अब इसमें बात करें आपको अप्लाई कहाँ से करना है, तो अप्लाई के लिए ये लिंक आप इस पे जाके इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी डाउनलोड कर सकते हो www.uppcl.org पे जाके। और बैंक चार्जेस अभ्यर्थी द्वारा अलग से देना होगा, जो बैंक पर चार्ज होता है जैसे आप चालान जमा कराओगे वो आपको अलग से देना होगा। और इसमें जो आवेदन शुल्क के मद में जमा की गई धनराशि अप्रत्यय नॉन रिफंड है, किसी भी दशा में न तो वापस की जाएगी और न ही स्थानांतरित अथवा किसी अग्रिम चयन हेतु सुरक्षित की जाएगी। यानी आपको जो फीस आप जमा कराते हो वो आपको वापस नहीं की जाएगी। और इसमें जो अन्य प्रमाण पत्र वो आप यहाँ पे देख सकते हो, जो प्रमाण पत्र अन्य में देते हो वो ये आपको इसमें देना है, आप सभी को इसके बारे में पता ही है। और इसमें आपको अनापत्ति प्रमाण पत्र, यदि कोई अभ्यर्थी किसी सरकारी असरकारी विभाग में कार्यरत है तो उसे नियुक्ति के समय अपने विभागाध्यक्ष द्वारा निर्गत अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना आवश्यक है। यानी कि जो जिस विभाग में पहले से है और इस विभाग में लगना चाहता है तो त्याग पत्र आपको उस पहले से विभाग का देना होगा। इसमें आपका चरित्र अभ्यर्थियों को पिछले शिक्षण संस्थान के प्रधानाचार्य अथवा दो सम्मानित व्यक्तियों जो संबंधित न हो उनके द्वारा आपको चरित्र प्रमाण पत्र बनवाना आवश्यक है। यानी जिस संस्था से आप पढ़कर आए हो उसके लास्ट संस्था का आपके पास प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। और वैवाहिक स्थिति, ऐसे पुरुष महिला जो एक से अधिक विधि विरुद्ध जीवित पत्नी पति रखते हो तथा ऐसी महिला अभ्यर्थी जिनका विवाह विधि विरुद्ध ऐसे व्यक्ति से हुआ हो जिसके पास पहले से एक या एक से अधिक जीवित पत्नी हो, उसका चयन अर्ह नहीं होगा। ये इसमें साफ तौर पे लिख दिया है कि यदि जिसकी एक से अधिक पत्नी है वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और चयन प्रक्रिया आपकी सबसे पहले चयन लिखित परीक्षा होगा, शिफ्टी के आधार पर किया जाएगा। लिखित परीक्षा जो प्रश्न पत्र है दो भागों में होगा, जिसकी अवधि 3 घंटे की जाएगी। और प्रथम भाग इसमें लिखित परीक्षा में होगा और इसमें थोड़ा बहुत कंप्यूटर का ज्ञान होना भी आपको आवश्यक है। और कंप्यूटर ज्ञान की प्रथम भाग की परीक्षा में कम से कम 20 अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा, अन्यथा की स्थिति में संबंधित अभ्यर्थी को अर्ह न मानते हुए उसकी लिखित परीक्षा के द्वितीय भाग का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। और द्वितीय भाग में निम्नलिखित पाठ्यक्रम से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न पत्र होगा, जिसके अधिकतम अंक समूह अंकित होंगे। इसके बाद में यहाँ पे बात करें तो सामान्य अध्ययन आएगा, इसमें तार्किक ज्ञान आएगी, जो प्रश्न पत्रों की संख्या 20 होगी और 20 अंक का होगा। सामान्य हिंदी आएगी, हाई स्कूल सामान्य स्तर की आएगी, जिसमें प्रश्न होंगे 15 और 15 नंबर के होंगे। और अंग्रेजी सामने जो अंग्रेजी आपके हाई स्कूल यानी 12वीं की वो आएगी, आपके 15 क्वेश्चन आएंगे और 15 नंबर के आएंगे। और तकनीकी विषय ज्ञान आपके 150 क्वेश्चन आएंगे, 150 नंबर का। टोटल आपका जो ये पेपर होगा 200 नंबर का होगा। और चयन हेतु द्वितीय भाग की परीक्षा में कम से कम 33.5% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। और इसमें जो विशेष आप यहाँ पे देख सकते हो, जो हर परीक्षा में आपको पता ही है। और परीक्षा स्थान परीक्षाएं लखनऊ, बरेली, गाजियाबाद, नोएडा, गोरखपुर, वाराणसी, मेरठ एवं कानपुर शहरों में होगी। अभ्यर्थियों की संख्या के आधार पर विशेष परिस्थितियों में परीक्षा स्थान को बदला या घटाया बढ़ाया जा सकता है। आवेदन कैसे करें तो आवेदन इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके वहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे आपको क्लिक करना है और जो इसकी एडवर्टाइजमेंट नंबर है वो डालने वहाँ पे दिख जाएंगे आपको दर्शाए, और वहाँ पे जाके आपको सिंपली इसको क्लिक करना है। और प्रवेश पत्र अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड इसकी वेबसाइट पे आपको डाउनलोड करना होगा। जो एडमिट कार्ड आपको आते ही हम सूचित कर देंगे। और इसकी हेल्प डेस्क से जाकर भी आप चेक कर सकते हो। और पारदर्शिता की हेतु निम्नलिखित जो व्यवस्थाएं की गई है, प्रश्न पत्र का सही हल परीक्षा की समाप्ति से 2 दिन के अंदर विभागीय वेबसाइट पर अपलोड है वो कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। और इसके जो ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्ण भरने की तिथि है 1 अप्रैल 2019 से लेकर 30 अप्रैल 2019 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आप सभी के लिए जो अब की बार ये भर्ती आई हुई है। तो आप इसमें आप सभी के लिए बेरोजगारों के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। इस भर्ती को आप अप्लाई करें और इसके लिए जो भी आपको सहायता चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।